नमस्कार साथियों, मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। साथियों, चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। शिक्षण योजना, दिनांक, जिस भी दिनांक में आप इस प्रकरण को पढ़ाएंगे वो दिनांक किसमें आएगी। कक्षा सात, विषय इतिहास, अवधि चालीस मिनट, लर्निंग आउटकम। छात्र मुगल काल से संबंधित प्रमुख शासकों के नाम बताते हैं और उनके प्रमुख कार्यों का वर्णन करते हैं। छात्र मुगल कालीन समाज एवं संस्कृति की मुख्य विशेषताएं बताते हैं। प्रकरण है शेरशाह सूरी। सहायक सामग्री पाठ्यपुस्तक, श्यामपट्ट, चौक, डस्टर, दीक्षा ऐप पर उपलब्ध सामग्री। सीखने सिखाने की प्रक्रियाएं। शिक्षण के प्रारंभ में बच्चों के पूर्व ज्ञान का पता लगाने के लिए शिक्षक उनसे पूर्व में पढ़ाए गए पाठ के आधार पर सामान्य परिचर्चा करेंगे तथा कुछ प्रश्न पूछेंगे। इसमें अवधि रहेगी पाँच मिनट। अवलोकन के तरीके परिचर्चा तथा प्रश्नोत्तर। शिक्षक कुछ प्रश्न पूछेंगे। बच्चों, भारत में मुगल साम्राज्य का संस्थापक कौन था? बाबर के बाद कौन मुगल सिंहासन पर बैठा? चौसा का युद्ध किस किस के बीच हुआ? यह बच्चों के लिए एक समस्यात्मक प्रश्न होगा। शिक्षण के दौरान शिक्षक छात्रों को बताएंगे कि आज हम शेरशाह सूरी नामक पाठ का अध्ययन करेंगे। शिक्षक उचित स्वर, हाव भाव एवं उच्चारण के साथ पाठ का वाचन करेंगे तथा पाठ के मुख्य बिंदुओं को श्यामपट्ट पर लिखेंगे। शिक्षण की अवधि रहेगी पच्चीस मिनट और तरीके अवलोकन तथा सुनकर। श्यामपट्ट कार्य। शेरशाह सूरी के बचपन का नाम फरीद था। बाद में एक शेर को मारने के कारण उसका नाम शेर खान पड़ा। चौसा एवं कन्नौज के युद्ध में मुगल शासक हुमायूं को हराकर वह पंद्रह सौ चालीस ईस्वी में शेरशाह सूरी के नाम से भारत का सुल्तान बना। शेरशाह सूरी ने रैयतवाड़ी व्यवस्था शुरू की, जिससे राज्य और किसानों के बीच सीधा संबंध स्थापित हो गया। डाक व्यवस्था के लिए डाक चौकियों का निर्माण करवाया। शेरशाह सूरी ने ग्रांड ट्रंक रोड का निर्माण करवाया। शेरशाह सूरी ने दिल्ली के पुराने किले में किला ए कोहना नामक मस्जिद तथा अष्टभुजी तीन मंजिला मंडल शेर मंडल का निर्माण करवाया। पंद्रह सौ पैंतालीस ईस्वी में कालिंजर के युद्ध में वह घायल हो गया और कुछ दिनों के बाद उसकी मृत्यु हो गई। शिक्षण के पश्चात शिक्षक छात्रों को दीक्षा ऐप पर पाठ से संबंधित वीडियो दिखाएंगे। शिक्षक पठित पाठ्य सामग्री परख के लिए निम्न के विषय में एक वाक्य लिखने के लिए कहेंगे, जैसे कि चौसा का युद्ध, शेर मंडल, सासाराम। इसमें अवधि पाँच मिनट की रहेगी और इसके अवलोकन के तरीके हैं सहभागिता। श्यामपट कार्य, निम्न प्रश्नों के उत्तर दीजिए। इसमें अवधि पाँच मिनट है। प्रश्न है, शेरशाह सूरी दिल्ली का शासक कैसे बना? शेरशाह सूरी द्वारा किए गए राजस्व संबंधी सुधारों का वर्णन कीजिए। प्रजा की भलाई के लिए शेरशाह सूरी ने क्या किया? शेरशाह सूरी की प्रशासनिक व्यवस्था के बारे में आप क्या जानते हैं? वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।